संधि। बच्चों, आप जानते हैं संधि किसे कहते हैं? चलिए, आज मैं आपको संधि समझाती हूँ। संधि का शाब्दिक अर्थ मेल होता है। व्याकरण में दो वर्णों के मेल से उत्पन्न विकार यानी परिवर्तन को संधि कहते हैं। इस वाक्य को पढ़िए। हमें नियमानुसार कार्य करना चाहिए। इस वाक्य में नियमानुसार शब्द संधि से बना शब्द है, जैसे नियमानुसार, नियम जमा अनुसार। बच्चों, आप सोचेंगे इस शब्द में किन किन वर्णों का मेल हुआ है। चलिए हम बताते हैं। इस शब्द में प्रथम शब्द नियम के अंतिम वर्ण म म जमा अ आ का दूसरा शब्द अनुसार यानी प्रथम वर्ण अ से मेल हुआ है। इन दोनों वर्णों के मेल से एक नए वर्ण आ का निर्माण हुआ है। जैसे नियम, म जमा अ जमा अनुसार, नियम अनुसार। ठीक है बच्चों, समझ गए ना? इस प्रकार संधि की परिभाषा हुई। दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है, उसे संधि कहते हैं। बच्चों, दो वर्णों के मेल को संधि कहा जाता है। इसके विपरीत जब दो वर्णों को अलग-अलग करके उन्हें पहले की स्थिति में पहुंचाया जाता है तो वो संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे पुस्तकालय का संधि विच्छेद होगा, पुस्तक, क, जमा अ, जमा आलय। अब संधि के भेद जानते हैं। बच्चों, वर्णों के प्रकार के आधार पर संधि के तीन भेद होते हैं। पहला स्वर संधि, दूसरा व्यंजन संधि, तीसरा विसर्ग संधि। आइए पहले स्वर संधि के बारे में समझते हैं। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि दो स्वरों के मिलने से होने वाले विकार या परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। जैसे परमेश्वर, परम जमा ईश्वर। इस शब्द में प्रथम शब्द परम का अंतिम वर्ण म जमा अ तथा दूसरे शब्द ईश्वर का प्रथम वर्ण ई मिलकर ए हो गए हैं। अतः यहाँ दो स्वरों का मेल हुआ है। अतः ये स्वर संधि है। स्वर संधि के पाँच भेद होते हैं। पहला दीर्घ संधि, दूसरा गुण संधि, तीसरा वृद्धि संधि, चौथा अयादि संधि तथा पांचवा यण संधि।
आइए बच्चों एक एक संधि के बारे में विस्तार से समझते हैं। पहला, दीर्घ संधि। दीर्घ संधि में अ, आ, इ, ई, उ ऊ के बाद अ, आ, इ, ई, उ ऊ समान स्वर आए तो दोनों के मेल से क्रमशः दीर्घ आ, ई, ऊ हो जाते हैं। जैसे विद्या जमा आलय, विद्यालय। इस शब्द में प्रथम शब्द विद्या का अंतिम वर्ण आ और दूसरे शब्द आलय का प्रथम वर्ण आ दोनों ओर समान स्वर हैं। दोनों के मेल से दीर्घ स्वर आ का निर्माण हुआ है। इसी प्रकार इसके अन्य उदाहरणों को देखते हैं जो हमें दीर्घ संधि समझने में सहायता करेंगे। पहला, नियम जमा अनुसार, नियम अनुसार, अ जमा अ आ। प्रधान जमा आचार्य, प्रधानाचार्य, अ जमा आ आ। विद्या जमा अर्थी, विद्यार्थी, आ जमा अ आ। विद्या जमा आलय, विद्यालय, आ जमा आ आ। दूसरा, रवि जमा इंद्र, रवींद्र, इ जमा इ ई। मुनि जमा ईश, मुनीश, इ जमा ई ई। शची जमा इंद्र, शचीन्द्र, ई जमा इ ई। नदी जमा ईश, नदीश, ई जमा ई ई। तीसरा, गुरु जमा उपदेश, गुरुपदेश, उ जमा उ ऊ। सिंधु जमा ऊर्मी, सिंधूर्मी, उ जमा ऊ ऊ। वधु जमा उत्सव, वधूत्सव, ऊ जमा उ ऊ। वधु जमा ऊर्जा, वधूर्जा, ऊ जमा ऊ ऊ। ठीक है बच्चों, समझ गए ना? आइए अब गुण संधि को समझने का प्रयास करते हैं।
गुण संधि। गुण संधि में यदि अ आ के आगे इ ई, उ ऊ या री स्वर हो तो दोनों के मेल से क्रमशः ए, ओ और अर का निर्माण होता है। आइए कुछ उदाहरणों द्वारा समझते हैं। पहले हम अ आ के आगे ई ई के मेल से ए के निर्माण को समझते हैं। जैसे नर, र जमा अ अ जमा इंद्र, नरेंद्र। ए, इस शब्द में अ जमा ई के मेल से ए का निर्माण हुआ है। आइए इसके कुछ और उदाहरण देखते हैं। देव जमा इंद्र, देवेंद्र। अ जमा ई, ए। दिन जमा ईश, दिनेश। अ जमा ई, ए। महा जमा इंद्र, महेंद्र। आ जमा इ, ए। रमा जमा ईश, रमेश। आ जमा ई, ए। इसी प्रकार एक और अ आ के आगे उ ऊ के मेल से ओ का निर्माण होता है। जैसे सूर्य, य जमा अ अ जमा उदय, सूर्योदय। ओ। इस शब्द अ जमा उ के मेल से ओ का निर्माण हुआ है। इसके और उदाहरण देखते हैं। पर जमा उपकार, परोपकार। अ जमा उ, ओ। नव जमा ऊढ़ा, नवोढ़ा। अ जमा उ, ओ। महा जमा उत्सव, महोत्सव। आ जमा उ, ओ। आइए बच्चों, अब मैं आपको अर के निर्माण के विषय में समझाती हूँ। यदि एक ओर अ आ हो और दूसरी ओर री हो तो दोनों के मेल से अर का निर्माण होता है। जैसे सप्त, अ जमा ऋषि, सप्त ऋषि, अर। इस शब्द में अ जमा री के मेल से अर का निर्माण हुआ है। एक अन्य उदाहरण देखते हैं। महाजमा ऋषि, महर्षि, अ जमा री, अर। तो बच्चों, अब तक आप स्वर संधि के दो भेदों को समझ गए होंगे। अब हम इसके तीसरे भेद, वृद्धि संधि को समझाते हैं।
तीसरा, वृद्धि संधि। वृद्धि संधि में अ, आ का मेल ए, अय से होने पर ये दोनों अय तथा ओ, औ से मेल होने पर ये दोनों औ में बदल जाते हैं। जैसे एक, क जमा अ अ जमा एक, एकैक। अय। इस शब्द में अ जमा ए के मेल से अय का निर्माण हुआ है। आइए अब एक उदाहरण औ को भी समझते हैं। परम, म जमा अ अ जमा औज, परमौज। औ। इस शब्द में अ जमा ओ के मेल से औ का निर्माण हुआ है। इसके अन्य उदाहरणों को देखिए और समझिए। सदा जमा एव, सदैव। आ जमा ए, अय। मत जमा ऐक्य, मतैक्य। अ जमा अय अय। वन जमा औषधि, वनौषधि। अ जमा ओ, औ। महा जमा ओजस्वी, महोजस्वी। आ जमा ओ, औ। परम जमा औषध, परमौषध। अ जमा औ औ। महा जमा औषध, महौषध। आ जमा औ औ। चौथा, यण संधि। यण संधि में यदि इ, ई, उ, ऊ और री के आगे कोई अन्य स्वर आए तो इ, ई का य हो जाता है, उ, ऊ का व हो जाता है और री का र हो जाता है। जैसे यदि द जमा ई ई जमा अपि, यद्यपि, य। यहाँ इ जमा अ के मेल य का निर्माण हुआ है। इसी प्रकार यदि जमा अपि, यद्यपि, ई जमा अ य, इति जमा आदि, इत्यादि, ई जमा आ या, अभि जमा उदय, अभ्युदय, इ जमा उ यु, वि जमा उह व्युह, इ जमा अ यु, प्रति जमा एक प्रत्येक, इ जमा ए ये। इसी प्रकार उ और ऊ के आगे अ और आ के मेल से व तथा री के आगे आ के मेल से रा का निर्माण होता है। इसके कुछ उदाहरण देखिए।
स जमा अच स्वच्छ, उ जमा अ के मेल से व का निर्माण हुआ है। सु जमा आगत स्वागत, उ जमा आ के मेल से वा का निर्माण हुआ है। अनु जमा एषणा अन्वेषण, उ जमा ए के मेल से वे का निर्माण हुआ है। मात्र जमा आज्ञा मात्राज्ञा, री जमा आ के मेल से रा का निर्माण हुआ है। अब मैं आपको अयादि संधि के विषय में बताती हूँ। पांचवा अयादि संधि। ए ऐ ओ औ का मेल किसी स्वर से होता है तो क्रमशः ए, ऐ, ऐ, आय, औ, अव तथा औ, आव में परिवर्तित हो जाते हैं। जैसे चयन, चे, च जमा ए, ए जमा ऐ। इस शब्द में ए जमा अ के मेल से ऐ का निर्माण हुआ है। आइए इसके कुछ और उदाहरण देखें और समझें। ने जमा अन नयन, ए जमा अ के मेल से ऐ का निर्माण हुआ है। नै जमा अक नायक, ऐ जमा अ के मेल से आय का निर्माण हुआ है। भो जमा अन भवन, ओ जमा अ के मेल से अव का निर्माण हुआ है। पौ जमा अक पावक, औ जमा अ के मेल से आव का निर्माण हुआ है। प्यारे बच्चों, स्वर संधि को समझ गए ना? संधि के अन्य दो भेद, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि का अध्ययन हम अगली कक्षाओं में करेंगे।